नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो जन, जनरल हिंदी Grammar में एक सेक्शन जो है UPSSSC के एग्ज़ाम्स में, विशेषकर जो युवा कल्याण अधिकारी और व्यायाम अधिकारी वाला पेपर है, उसमें Translation का और प्रशासनिक शब्दावली इनके बारे में पूछा जाता है। हिंदी से इंग्लिश, हिंदी से इंग्लिश से हिंदी जो है वर्ड्स का Translation दिया जाता है, तो वो भी, भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए जो है उसको मैं आज से स्टार्ट कर रहा हूँ। दो तीन सीरीज में ये ख़त्म हो जाएगा, इसको ध्यान से देखिएगा और इसी तरह के जो है क्वेश्चंस जो है उसमें पूछे जाएंगे। एबेंडॉन, एबेंडॉन का अर्थ होता है छोड़ देना या त्याग देना। आपने देखा होगा जो है एबेंडॉनमेंट इसी से बना हुआ शब्द है, जिसका अर्थ भी छोड़ना या त्याग करना होता है। आपने देखा होगा रेलवे की कुछ बिल्डिंग्स पे लिखा होता है एबेंडॉन्ड, इसका मतलब क्या होता है, उनको उनका परित्याग कर दिया गया है, यानी वो कभी भी गिर जाएं या नष्ट हो जाएं तो उसमें रेलवे का जो है कोई भी जो है दायित्व तो नहीं रह जाता है। तो इसीलिए एबेंडॉनमेंट या एबेंडॉन शब्द का प्रयोग किया जाता है त्याग कर देना या छोड़ देने के लिए। अबेट, अबेट जो है होता है समाप्त करना या दूर करना, इसका अर्थ होता है। अबेटमेंट मतलब कोई भी कमी या उसमें छूट करना, किसी तरह का कंसेशन देना, ये अबेटमेंट कहलाता है। अबेटमेंट सर्टिफिकेट कटौती प्रमाण पत्र, जिस तरह से अगर मान लीजिए वेतन में कोई कटौती की जा रही है किसी के, तो उसको जो है उसका जो सर्टिफिकेट जारी किया जाता है वो अबेटमेंट सर्टिफिकेट के नाम से जारी किया जाता है। एब्रीविएट मतलब संक्षिप्त करना, जैसे हम कहते हैं ना कि फुल फॉर्म क्या है, किसी एबीसी का फुल फॉर्म क्या है, तो उसको फुल फॉर्म की जगह एब्रीविएट या एब्रीविएशन शब्द का प्रयोग जो है ज़्यादा उपयुक्त होता है। तो एब्रीविएट मतलब संक्षिप्त करना होता है, ये क्रिया हो जाती है, और एब्रीविएशन मतलब संक्षिप्ति हो जाती है, यानी उसका संक्षिप्त रूप। फिर एबडिक्शन, एबडिक्शन क्या होता है, अपना पद त्याग देना या सत्ता का त्याग कर देना जो है ये एबडिक्शन कहलाता है। एबडक्ट मतलब होता है अपहरण करना, यानी किडनैप कर लेना किसी को, या एबडक्ट उसी को कहते हैं अपहरण करने को। एबेट मतलब होता है दुष्प्रेरित करना, यानी किसी को भी किसी गलत काम करने के लिए उकसाना, ये एबेट कहलाता है। और एबेट से ही बना हुआ शब्द है एबेटमेंट, जिसका मतलब होता है दुष्प्रेरण। तो ये एक तरह का जो है एडजेक्टिव वर्ड हो गया एबेट। नेक्स्ट देखते हैं abide, A B I D E, इसका मतलब होता है पालन करना या मान लेना। जैसे हम कभी-कभी वाक्य प्रयोग करते हैं I will abide by the rules, मैं नियमों का पालन करूंगा। तो एबाइड मतलब पालन करना या मान लेना होता है। एबिलिटी मतलब योग्यता होती है, तो सभी को पता है। एबल उसी से, उसी का जो है शब्द है, योग्य होना या किसी चीज़ के लिए योग्य होना, उसको एबल कहते हैं। एबनॉर्मल मतलब अनुचित या असामान्य, वैसे असामान्य इसकी ज़्यादा सटीक हिंदी है। एबॉलिश का मतलब होता है किसी भी चीज़ को समाप्त करना या उन्मूलन करना, तो एबॉलिश या इसकी जो है अगर जो है हम क्रिया बनाएंगे तो एबॉलिशन। एबव बोर्ड यानी ईमानदारी से, एबव बोर्ड मतलब ईमानदारी से। एब्रिज मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना या संक्षिप्त करना, एब्रिज कहलाता है। एब्रोगेट मतलब रद्द करना। एब्सकॉन्डर ऐसा व्यक्ति होता है जो भगोड़ा हो या फरार हो जाए, जिसका जो जानबूझकर भाग जाए उसको एब्सकॉन्डर कहते हैं। एब्सेंस मतलब अनुपस्थिति या अभाव। एब्सेंस की तरह ही एब्सेंट है जिसका मतलब अनुपस्थिति होता है। और एब्सेंटी स्टेटमेंट यानी अनुपस्थिति का विवरण, जिस तरह से उपस्थिति का विवरण अनुपस्थिति का विवरण रखा जाता है ऑफिसों में, तो उसको एब्सेंटी स्टेटमेंट के नाम से जाना जाता है। एब्सोल्यूट, जो लोग आरओ की तैयारी कर रहे हैं वो आरओ के मेंस में भी प्रशासनिक शब्दावली और इस तरह का Translation पूछा जाता है, तो उसके लिए भी ये इम्पॉर्टेंट है। एब्सोल्यूट का मतलब होता है पूर्ण, स्पष्ट या निरपेक्ष, तीनों सेंस में इसका प्रयोग किया जाता है। वैसे पूर्ण जो है इसका ज़्यादा जो है सीधा अर्थ है। एब्सोल्यूट कन्वीनियंस का मतलब होता है पूर्ण हस्तांतरण, जैसे सत्रह का पूर्ण हस्तांतरण कर देना या किसी भी चीज़ का पूरा ट्रांसफ़र कर देना, एब्सोल्यूट कन्वीनियंस कहलाता है। एब्सोल्यूट कन्विक्शन, इसका मतलब होता है पूर्ण विश्वास। और एक कन्विक्शन शब्द का प्रयोग जो होता है किसी के जो है उस जो दोषी सिद्ध होता है और उसको जब जेल भेजा जाता है तो दोष सिद्धि को भी कन्विक्शन कहते हैं। एब्सोल्यूट डिस्क्रिशन मतलब होता है पूर्णतया विवेक पर आधारित, विवेक पर अपने बुद्धि विवेक पर आधारित जो चीज़ होती है उसको एब्सोल्यूट डिस्क्रिशन कहते हैं। एब्सोल्यूट मोनोपोली मतलब पूर्ण एकाधिकार, किसी चीज़ पर पूरी तरह से एकाधिकार होना एब्सोल्यूट मोनोपोली होता है। एब्सोल्यूट ओनरशिप यानी किसी भी चीज़ का पूर्ण स्वामित्व होना। एब्सोल्यूट स्कैर्सिटी यानी भारी कमी आना किसी भी चीज़ में। एब्जॉल्व का अर्थ होता है दोष मुक्त करना किसी को, अगर किसी पर कोई आरोप लगा था और उसको जो है जांच के बाद या जैसे भी उसका जो है दोष सिद्ध नहीं हुआ तो उसको दोष मुक्त घोषित कर दिया जाता है, जिसके लिए एब्जॉल्व का प्रयोग होता है। फिर बात करते हैं एब्जॉर्प्शन की। एब्जॉर्प्शन मतलब होता है शामिल करना या समावेशन करना, इनकॉर्पोरेट कर लेना। एब्स्ट्रेन का अर्थ होता है भाग नहीं लेना। एडवर्स का मतलब आप जानते ही हैं प्रतिकूल, जो प्रतिकूल हो। एरियर मतलब बकाया, जैसे कहते हैं कि वेतन का एरियर मिलने वाला है या डीए का एरियर मिलने वाला है, तो वो एरियर क्या होते हैं, बकाया होते हैं, मतलब जो जो है जिसको जिसको प्राप्त करने का अधिकार होता है। आर्थराइज्ड, आर्थराइज्ड का अर्थ होता है प्राधिकृत।
बैकलॉग का अर्थ होता है पिछला बकाया। बैकलॉग भर्तियों के सेंस में भी यूज़ किया जाता है, जहाँ पर जैसे एस टी एस टी या ओ बी सी की भर्तियाँ जो है ड्यू होती हैं तो उनके लिए भी बैकलॉग शब्द का प्रयोग होता है। बैकअप मतलब होता है आपात आपूर्ति। बेल का अर्थ जमानत होता है। बैन लगाना, निषेध करना किसी को। बार का मतलब होता है वर्जित कर देना, किसी को जो है निषेध कर देना, पूरी तरह से वर्जित कर देना। बिक्वीथ का मतलब होता है वसीयत करना, अपनी वसीयत लिखना। बिट्रे मतलब गद्दारी करना या सूचना देना, किसी से जो है गद्दारी करना और जो है गोपनीय सूचना को लीक करना, तो इस तरह के लिए बिट्रे शब्द का प्रयोग होता है। बिड का अर्थ होता है बोली लगाना। बाईलैटरल का मतलब होता है द्विपक्षीय और यूनिलैटरल इसका जो है शब्द है जिसका मतलब होता है एक पक्षीय। जैसे कोई भी संधि की जाती है तो कहा जाता है ये बाईलैटरल ट्रीटी है, यानी द्विपक्षीय संधि है। बाई मंथली रिपोर्ट यानी द्विमासिक या अर्धमासिक रिपोर्ट, दोनों के लिए बाई मंथली रिपोर्ट कहा जाता है। ब्लू प्रिंट मतलब होता है रूपरेखा किसी चीज़ की। ब्राइब घूस लेना या रिश्वत, इसको ब्राइब कहते हैं। बॉन्ड का अर्थ होता है बंधन पत्र या बंध पत्र। सेंसस जनगणना से संबंधित होता है। लिटरेसी का अर्थ है साक्षरता, आसान है ये। प्रेफरेंस मतलब अधिमान या पूर्वाधिकार। अप टू डेट का मतलब अद्यतन, यानी आज तक जो चीज़ कंप्लीट हो, वर्तमान समय तक जो चीज़ कंप्लीट हो उसको अप टू डेट या अद्यतन कहते हैं। फिर इंस्ट्रक्शंस मतलब अनुदेश, किसी चीज़ के लिए कोई भी निर्देश जो आदेश इंस्ट्रक्शन जारी किए जाते हैं उनको अनुदेश कहते हैं। कोडिफिकेशन मतलब संहिताकरण, किसी भी चीज़ को कोड में लिखना, गुप्त भाषा में लिखना, कूट भाषा में लिखना, वो कोडिफिकेशन संहिताकरण होता है। टेंडर मतलब निगदा या ठेका होता है। डिनर या सपर ये रात्रि के भोजन के लिए प्रयोग किया जाता है। रिबेट कंसेशन दोनों रियायत के लिए प्रयोग किया जाता है। मिनिस्ट्रियल मतलब क्लर्क वर्गीय या लेखक वर्गीय, जैसे कहते हैं मिनिस्ट्रियल कैडर का ये जो है कर्मचारी है, यानी वो क्लर्क संवर्ग का है या लेखक वर्गीय है। बेनिफिशरी माफीदार या लाभार्थी, दोनों के लिए प्रयोग होता है। लाभार्थी इसका ज़्यादा अच्छा अर्थ होता है। कोड ऑफ कंडक्ट आचार संहिता, जैसे चुनाव के समय में आचार संहिता लागू की जाती है कि क्या-क्या किया जा सकता है या क्या-क्या नहीं किया जा सकता है, उसी को कहते हैं कोड ऑफ कंडक्ट। वायलेशन करना यानी किसी भी चीज़ का अतिक्रमण करना। ट्रांसफ़र का अर्थ होता है स्थानांतरण। कैडर का अर्थ क्या होता है? कैडर का अर्थ होता है संवर्ग। जैसे कोई भी कर्मचारी का एक वर्ग होता है, जैसे लिपिक होते हैं या कोई टेक्नीशियन है, तो उसके जो उसको जब कॉमनली बोलते हैं तो उसको हम कैडर कहते हैं, संवर्ग कहते हैं। जैसे आईएएस कैडर, पीसीएस कैडर, ये भी कैडर होते हैं। कंपैशन मतलब अनुकंपा, कंपैशनेट होता है, जैसे अनुकंपा, जैसे किसी भी मृतक आश्रित को जब नियुक्ति दी जाती है तो उसको क्या कहते हैं? कंपैशनेट अपॉइंटमेंट यानी जो है अनुकंपा नियुक्ति। कंट्रीब्यूशन मतलब होता है अंशदान देना, कॉन्स्पिरेसी मतलब षड्यंत्र, कॉन्ट्राडिक्ट मतलब विरोधाभासी, कॉन्ट्राडिक्ट मतलब खंडन करना, और इसका एक और अर्थ भी होता है कॉन्ट्राडिक्टरी जहाँ पर यूज होता है तो वहाँ पर होता है विरोधाभासी। कॉन्ट्रेरी मतलब किसी चीज़ के प्रतिकूल या विपरीत कोई कार्य हो। कन्वेन मतलब आयोजित करना, कन्वेन मतलब आयोजित करना, किसी काम को आयोजित करना। कंट्रीब्यूशन मतलब अंशदान देना या योगदान देना। कंट्रोवर्शियल मतलब विवादास्पद। कन्वीनियंस मतलब सुविधा जो है। कन्विक्शन दोष सिद्धि या पूर्ण विश्वास, जैसा कि मैंने भी पहले बताया था कन्विक्शन का अर्थ होता है जब किसी पे मुकदमा वगैरह चलाया जाता है क्रिमिनल, तो अगर वो दोष दोषी पाया जाता है तो उसके लिए कहा जाता है कि इनको कन्विक्ट किया गया है, यानी कि इनको कन्विक्शन दोष सिद्ध दी दी गई है। करप्ट मतलब भ्रष्ट होता है, काउंसिल मतलब परिषद इस अर्थ होता है, काउंटर का अर्थ होता है विरोध करना या जवाब देना। ज़्यादातर ये कोर्ट में जो है प्रयोग होता है, जब कोई भी वादी अपना कोई एप्लीकेशन दायर करता है तो उसके खिलाफ जो जवाब <clears throat> कोर्ट में सबमिट किया जाता है उसको काउंटर एप्लीकेशन कहते हैं, यानी विरोध करना या जवाब देना। काउंटर चार्ज यानी प्रत्यारोप लगाना। Counterfeit coin, counterfeit coin का मतलब ही होता है नकली, और कॉइन का सिक्का। तो काउंटर फीट जो है नोट भी होते हैं और सिक्का भी होता है या खोटा सिक्का। आगे देखते हैं कस्टडी। कस्टडी का अर्थ होता है हिरासत या अभिरक्षा। डेलीगेशन का मतलब होता है प्रतिनिधि मंडल। डिलिमिनेशन का मतलब होता है परिसीमन करना। जैसे भी कोई भी चुनाव आता है या जो है तो बीच बीच में क्या होता है, नगर निगम, लोकसभा क्षेत्र, विधानसभा क्षेत्र, तो उनकी जो है सीमा का विशेष तरह से निर्धारण कर दिया जाता है, उसी को हम डिलिमिटेशन या परिसीमन कहते हैं। डेजिग्नेशन का अर्थ होता है पदनाम। किसी भी जो है सर, सरकारी कर्मचारी या किसी भी कर्मचारी का जो पदनाम होता है वो डेजिग्नेशन होता है। डिवैल्यूएशन का मतलब होता है अवमूल्यन। डॉक्यूमेंटेशन यानी प्रलेखीकरण, यानी किसी चीज़ को जो है डॉक्यूमेंट के फॉर्म में व्यवस्थित कर लेना। डाउटफुल अनिश्चित या संदिग्ध। डोमिनेट मतलब प्रमुख या प्रबल। डॉक्यूमेंटेशन दस्तावेज या प्रलेखीकरण ऊपर भी आ चुका है। डाइवर्जन का मतलब होता है ध्यान हटाना। डिस्टरबेंस का मतलब होता है उपद्रव। डिस्ट्रेस का मतलब होता है कठिनाई या संकट। आगे देखते हैं, डाइवर्जन मतलब होता है ध्यान हटाना या डाइवर्ट करना। डिस्टरबेंस मतलब उपद्रव या कोई भी गड़बड़ी करना। डिस्ट्रेस का अर्थ होता है कठिनाई या संकट। डिस्टोरेशन का अर्थ होता है विकृति या विधि या तोड़ मड़ोड़ कर जो है किसी चीज़ को प्रस्तुत करना, तो ये डिस्टोरेशन होता है। डिस्टॉर्ट गलत बयानी करना यानी गलत ढंग से किसी चीज़ को प्रस्तुत करना। डिसॉल्व का अर्थ होता है भंग करना।
डिसेंट का अर्थ होता है असंतोष या असहमत होना। डिस्टर्ब मतलब बाधित करना किसी भी कार्य को, और डिसरिगार्ड मतलब किसी भी आदेश की उपेक्षा करना या अवले अवहेलना करना, ये डिसरिगार्ड कहलाता है। तो दोस्तों आज के इस सेशन में इतना ही, इसको कल कंटिन्यू करेंगे और इनको कोशिश करिएगा कि याद कर लीजिएगा इन वर्ड्स को, ऐसे ही वर्ड्स से जो है हिंदी इंग्लिश जो है आएगा। नमस्कार, धन्यवाद।